हे एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था, यांगशू अब भी उस प्रिजनर आइलैंड में ही होता है और उसने अब उस मास्टर काउ को मार डाला था और अब उसे उस आइलैंड पे पूरे तीन साल बीत जाते हैं और अब उस आइलैंड में केवल यांगशू ही अकेला रह चुका है। का पीछा करते हुए अब वो यांग लिकांग भी वहां पे पहुंच चुका है, जिसने उसे तीन सालों की जिंदा रहने की मोहलत दी थी इसी आइलैंड पे। अब आगे यहीं से एपिसोड की शुरुआत होती है और हम यांगशू को तेजी से भागता हुआ देखते हैं। उसने तीन साल के इस टाइम के दौरान उस आइलैंड पे बहुत सारे अपने सोल पेट्स बना लिए हैं और उन्हीं में से एक सोल पेट का, जो कि एक डियर है, इसका यूज करके वो भाग रहा होता है, क्योंकि अब उसके पास उस लिकांग से फाइट करने के लिए इतनी सोल एनर्जी बची नहीं रहती। इधर दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वो लिकांग यहाँ यांगशू का पीछा कर रहा होता है अपने उसी थ्री आइज बीस्ट का इस्तेमाल करते हुए। अब आगे यांगशू सोचता है कि उसे इस लिकांग से पीछा छुड़ाने के लिए कोई ना कोई प्लान के बारे में सोचना ही होगा कि तभी उसे वही कुकून दिखता है जो कि उसके ही नन्हे से छोटे से कैटरपिलर ने बनाया था और तीन साल में ये कुकून बढ़कर के इतना विशाल हो गया है। कुकून के चारों तरफ वही लार्वा फैला हुआ है जो कि आधे से भी ज्यादा जंगल को घेरे हुए है। और इसी व्हाइट सिल्क को देख करके यहाँ यांगशू को याद आ जाता है कि ये तो उसके छोटे से कैटरपिलर पेट ने ही बनाया था, वो भी तीन साल पहले, और अब इसके पूरी तरह से फुली ट्रांसफॉर्मेशन का वक्त आ चुका है। और जब पिछले साल ये यहाँ पे आया था तो ये कोकून अपनी साइज में आधा था, लेकिन एक साल के अंदर इतना ज्यादा विशाल हो गया है। इसे निकलते हुए व्हाइट सिल्क ने आधे से ज्यादा जंगल को घेर लिया है। अब आगे यांगशू जो होता है वो मॉक्सी को उस जाले को हटाने का ऑर्डर देता है ताकि वो इसके अंदर जा सके। मॉक्सी के फायर बॉल से वो व्हाइट सिल्क के धागे वहीं टूट जाते हैं और वहां अंदर जाने का रास्ता दिख जाता है। इधर यांगशू को अभी यकीन नहीं आ रहा होता है कि ये जो उसका ऑर्डिनरी सा दिखने वाला कैटरपिलर वाला सोल पेट था वो अपनी स्कोप से इतनी बियॉन्ड जा सकता है। उसने कभी भी इस तरह के सोल पेट के बारे में नहीं पढ़ा था जिसकी ट्रांसफॉर्मेशन इतने बड़े पैमाने पर हो सके। अब आगे वो लिकांग भी यहाँ यांगशू का पीछा करते हुए उस कोकून के पास पहुंच जाता है और वो भी इस नज़ारे को देख करके हैरान रह जाता है, क्योंकि तीन साल पहले जैसा ये फॉरेस्ट दिखता था अब ये वैसा बिल्कुल भी नहीं रहा है। और आज फाइनली वो टाइम आ गया है कि वो इस चूहे बिल्ली की गेम को खत्म करे, यांगशू को मार करके उसके पास जो यांग फैमिली का मैप का टुकड़ा है उसे हासिल कर पाए। अब आगे यांगशू उसके कोकून के पास जाता है और उससे कहता है कि मैं जानता हूँ कि तुम्हारी ट्रांसफॉर्मेशन के दिन अभी काफी दूर है, लेकिन मैं एक मुसीबत में फंसा हूँ, इसीलिए आज मैं तुम्हारी मदद चाहता हूँ। अब वो कोकून यहाँ पे थोड़ा सा हिलता है जिससे यांगशू समझ जाता है उसका ये छोटा सा सोल पेट, ये कैटरपिलर जो है उसे अभी भी याद है। अब आगे यांगशू नहीं चाहता था कि इस कोकून को कोई खतरा पहुंचे, इसलिए वो वहां से दूर चला जाता है। कि तभी वहां पे वही लिकांग पहुंचता है और उस कोकून को देख करके समझ जाता है कि लीजेंड्स का कहना है कि इस तरह का ट्रांसफॉर्मेशन जो होता है वो एक बहुत पुराना एंशिएंट इंसेक्ट सोल पेट ही कर सकता है, और अगर ये बाहर निकल गया तो इसकी पावर इतनी ज्यादा होगी कि ये पूरे इंटायर फॉरेस्ट को डोमिनेट कर सकता है।
क्योंकि इस तरह के विशाल का ट्रांसफॉर्मेशन को गट्स ऑफ गॉड भी कहते हैं। आगे वो लिकांग सोचता है कि क्यों ना इस एंशिएंट सोल पेट को वो अपना सोल पेट बना ले और इसकी मदद से वो गोंगलॉय सिटी तो क्या तियानसिया समेत बहुत सारे किंगडम पे भी अकेला राज कर सकता है। और आगे वो इसके लिए यांगशू को thanks कह रहा होता है कि अगर वो तीन साल तक उसे पकड़ने के लिए इंतजार ना करता तो शायद ये जायंट कोकून के अंदर वाला एंशिएंट सोल पेट उसे कभी ना मिलता। तभी हम अचानक से देखते हैं कि उस कोकून के रेशम के धागों से उस लिकांग पे अटैक होने लगता है, जिसे वो आसानी से डॉज कर लेता है। लेकिन अब उस पे कई सारे भयानक दिखने वाले कीड़े एक साथ अटैक करते हैं, जो कि अब तक उसी एंशिएंट सोल पेट को प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं। अब जैसे ही वो सभी कीड़े यहाँ उस लिकांग पे अटैक करने वाले होते हैं, वो अपनी ऑरा का ऐसा यूज करता है, सारे के सारे कीड़े वहीं पे ढेर हो जाते हैं कि मेरे सामने तुम मात्र फाइव लेवल के जो ड्रीम बीस्ट हो वो मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाओगे, क्योंकि तुम सभी मात्र एक ड्रीम बीस्ट हो। अब यहाँ वो लिकांग समझ जाता है कि कोई जानबूझ करके है जो इस ड्रीम बीस्ट का इस पे यूज कर रहा है, और वो और कोई नहीं बल्कि यही यांगशू ही होता है, जिसे धमकी देते हुए वो लिकांग कहता है कि हिम्मत है तो मेरे सामने आकर फाइट करके दिखाओ। लेकिन यहाँ यांगशू उसी ड्रीम बीस्ट का यूज करके उस लिकांग की जो थ्री आई बीस्ट होती है उसे मार गिराता है। इसके कारण उस लिकांग का जो सोल बीस्ट होता है वो वहीं मारा जाता है। अब ये अटैक जानबूझ करके यांगशू ने ही किया था ताकि उस लिकांग को थोड़ी देर के लिए डिस्ट्रैक्ट कर पाए। इसी मोमेंट का फायदा उठा करके उसने उस लिकांग के बीस्ट को मार डाला है। लेकिन यांगशू का अब तक का उसका मेन शिकार वो लिकांग अभी तक जिंदा था, जो कि अपनी पावर से एक ब्लडी हुरिकेन एक्टिवेट करता है। अब ये बवंडर इतनी भयानक होती है कि इसमें मोक्षी फंसते फंसते रह जाता है, लेकिन मोक्षी भी उस हुरिकेन से बच जाता है। उस बवंडर वाला जो अटैक होता है वो सीधे एक पेड़ पे जा लगता है। आगे वो जो लिकांग होता है वो यांगशू से कहता है कि तुम्हें क्या लगता है कि मेरे मात्र एक सोल पेट के मारने से तुम मुझे हरा पाओगे? तो मैं ये बता दूं कि मेरा ये जो सोल पेट है वो सबसे वीकेस्ट सोल पेट है। उसने यांगशू के अटैक से बचने के लिए पहले ही एक सिक्स लेवल का डिफेंसिव आइस आर्मर पहन रखा था, जिससे उसका बीच तो मारा जाता है लेकिन वो लिकांग अब तक जिंदा था। अब आगे लिकांग जो होता है वो फिर से अपने उसी तीन आंखों वाले बीस्ट को अपेयर करता है। अभी अभी यांगशू ने जिस तीन आंखों वाले सोल बीस्ट को मारा था वो फिर से उठ खड़ा होता है। ये देख के यांगशू वहां से भागने लगता है, लेकिन यहाँ पे यांगशू का पीछा करने के लिए वो लिकांग जो होता है फिर से दो तरह के अलग अलग बीस्ट को अपेयर करता है, जो कि काफी खूंखार होते हैं। और ये दोनों बीस्ट जो होते हैं वो सामने से यांगशू को घेर लेते हैं। उनमें से एक सिक्स लेवल का बीस्ट होता है और एक रेड वाला जो होता है वो एक सेवन लेवल का ब्लड बीस्ट है। आगे लिकांग यांगशू से कहता है कि मेरे इन दो खतरनाक बीस्ट का तुम सामना करो, तब तक मैं उस उस एंशिएंट सोल पेट को अपने कब्जे में करके आता हूँ। अब आगे वो अपने दोनों बीस्ट को ये ऑर्डर देते हुए वहां से चला जाता है कि वो यांगशू के सर को धड़ से अलग कर दे। उन दोनों तरह के बीस्ट से फाइट करने के लिए मोक्ष आगे बढ़ता है और यहाँ पे हम इन सभी की आइकॉनिक फाइटिंग को देखते हैं। इस पे यांगशू का जो डियर होता है उस रेड वाले बीस्ट पे अटैक करता है, जिससे उसे थोड़ा समय मिल जाता है और वो वहां से भाग लेता है।
लेकिन ये दोनों बीस्ट उसका पीछा करने लगते हैं। साथ में वो जो लिकांग होता है फिर से अपने उसी ब्लडी हुरिकेन को एक्टिवेट करता है, लेकिन अब की बार वो बवंडर इतना ज़्यादा विशालकाय और ख़तरनाक होता है कि वो यांगशू को अपनी चपेट में लेने के लिए तेज़ी से उसकी तरफ बढ़ रहा होता है। लेकिन यांगशू उससे बच नहीं पाता और वो बवंडर उसे अपनी तरफ खींच लेता है और फिर उसे उसी रेड बीस्ट के पास पहुंचा देता है। लेकिन इससे पहले कि वो रेड बीस्ट यहाँ यांगशू को जिंदा ही निगल लेता, यांगशू अपनी बची कुची पावर का इस्तेमाल करता है और उससे दूर हट जाता है। बाकी वो रेड बीस्ट फिर से यांगशू पे अटैक करने को बढ़ता है, जिसका सामना यांगशू का डियर सामने आके करता है। लेकिन यहाँ यांगशू वक्त रहते ही अपने डियर को उसके अटैक से बचा लेता है और जैसे ही वो और उसका सोल पेट वो डियर नीचे गिर रहे होते हैं, मोक्षी उन दोनों को नीचे गिरने से बचा लेता है। अब आगे यांगशू मॉक्सी को यह ऑर्डर देता है कि वो अपने फ्लेम रेन की बारिश करे, लेकिन आसमान से बरसते हुए और आग के गोलों का उस लिकांग पे कोई भी इफेक्ट नहीं होता है, क्योंकि उसने फिर से अपने उसी आइस शील्ड को एक्टिवेट कर लिया था। आगे यांगशू उसका सामना करने के लिए अपने अगले सोल पेट उसी डिमोनिक ट्री को समन करता है, जो बाहर आते ही अपने रूट के नेटवर्क से उस लिकांग को पकड़ने की कोशिश करता है, लेकिन वो लिकांग एक झटके में ही उस डिमोनिक रूट्स को वहीं डिस्ट्रॉय कर देता है और इनका पीछा करने लगता है फिर से। अब यहाँ यांगशू का वो जो डिमोनिक ट्री होता है वो उस लिकांग को पूरी तरह से रोकने की कोशिश करता है, लेकिन वो लिकांग के ब्लडी हुरिकेन के एक अटैक से ही उसका डिमोनिक ट्री वहीं पे घायल हो जाता है। और अब यांगशू ये सोच रहा होता है कि अब उसके अंदर इतनी ज्यादा सोल पावर नहीं बची है कि वो अपने अगले सोल पेट नीर को सम्मन कर सके। लेकिन उसका डिमोनिक ट्री अब भी घायल था, लेकिन फिर वो अपने टेंटिकल का यूज करते हुए उस बीस्ट को कैप्चर कर लेता है। और यहाँ पे यांगशू जो होता है वो मैक्सी को ये ऑर्डर देता है कि वो उस लिकांग के बीस्ट पे वापस से स्नीक अटैक करे, लेकिन इस अटैक का जवाब वापस से लिकांग के बीस्ट देते हैं। इधर उस लिकांग के दोनों बीस्ट भी अब आ चुके थे, जो कि लगातार यांगशू के डिमोनिक बीस्ट पे हमला करने लगते हैं, जिससे वो भी अब बहुत ज्यादा हर्ट हो चुका था। और इधर यांगशू भी उस लिकांग के एक अटैक से नीचे गिर जाता है। बाकी यांगशू जो होता है वो अपने डिमोनिक ट्री के सोल पेट को वापस से अपने सोल स्पेस में ले लेता है और मौक्सी को बताता है कि अभी भी डिमोनिक ट्री के साथ उसकी स्पिरिचुअल कनेक्शन जुड़ी हुई है, इसीलिए हमारे डिमोनिक ट्री अभी मरा नहीं है, उसे ठीक किया जा सकता है। अब लिकांग जो होता है वो अपने दोनों बीच समेत यहाँ पे यांगशू के पास आता है और उससे कहता है कि अब इसमें गॉड की ही मर्जी है कि उसने मुझे तीन सालों के बाद यहाँ भेज दिया है ताकि मैं तुम्हारी चू फैमिली को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर दूँ। और वैसे भी तुम्हारी जो चू फैमिली है वो पहले ही से समझ चुकी है कि उनका जो यंग मास्टर यांगशू है वो अब जिंदा नहीं है बल्कि मारा गया है, तो तुम्हें एक बार और मारने में कोई हर्ज नहीं है। और वैसे भी मैंने तुम्हें तीन सालों के लिए जीना का वक्त तो दिया था, जो कि काफ़ी है तुम्हारे लिए, और अब मेरे द्वारा दी गई टाइम लिमिट तुम्हारी ख़त्म होती है। जिसमें यांगशू यहाँ पे ये डिसाइड कर लेता है कि वो इस लिकांग को इस आइलैंड से तो जिंदा जाने नहीं देगा, चाहे इसके लिए उसे अपने आप को ही क्यों ना ख़त्म करना पड़े।
इसीलिए वो उस कोकून के अंदर वाले सोल पेट को ये ऑर्डर देता है कि मेरे जाने के बाद तुम मेरे सोल पेट्स, जिनमें मॉक्सी, वो डिमोनिक ट्री और वो डियर के साथ साथ नीर भी है, इनका ख्याल रखना और इन्हें सही सलामत इस प्रिजनर आइलैंड से बाहर निकलवाना, ताकि ये लोग आज़ादी से अपनी ज़िंदगी जी सके और फ्री हो जाएं। अब ये सुनते ही मॉक्सी यहाँ यांगशू को ऐसा करने से मना कर रहा होता है। यांगशू के जो सोल स्पेस के अंदर उसके बाकी के सभी पेट्स होते हैं वो भी काफी उदास होते हैं यांगशू का ये फैसला सुन करके। यहाँ जो यांगशू का डिमोनिक ट्री होता है वो बिल्कुल ही ग्रूट की तरह लग रहा होता है। अब आगे यांगशू इस कदम को उठाने के लिए अपने आप को यहाँ सेक्रीफाइस करने वाला था ताकि वो अपने अंदर के व्हाइट डेविल को समन कर सके। जैसे ही वो ये करता है, इस एपिसोड का ये पार्ट यहीं फिनिश होता है। अब आगे एपिसोड में क्या हुआ है ये जानने के लिए बने रहिए हमारे इस चैनल के साथ। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो ज़रा से भी अच्छी लगी हो ना तो प्लीज़ इसे लाइक करना ना भूलें। बहुत ही जल्द मिलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट में। Till then take care, stay healthy, bye.